सर्दियों में रात में सोने से पहले कच्चे दूद में बस एक चीज मिला कर लगाना चेहरा चान की तरह चमक उठेगा हेलो गाइस वेल्किन तू माई चानल देखिए हर किसी के साथ ये प्रॉब्लम होती है कि जैसे ही सर्दिया स्टार्ट होती है मौसम चेंज होता है तो इसकिन का ग्लू कम होने लगता है काफी सारे रिजन्स होते हैं इसकिन के अंदर मौस्चुराइजिंग ग्लेंज की कमी हो जाती है या फिर मौसम का जो इफेक्ट होता है वो आपकी स्किन पर पढ़ता है इसी के साथ और भी कई रिजन है पलूशन हमारी स्किन में बॉड़ी में हाइड्रेशन का ना मिलना इसकी वजह से भी हमारी स्किन डल हो जाती है आज किस वीडियो में मैं आप सभी के साथ में ऐसा नुस्खा शेयर कर रही हूं जिसके इस्तमाल से आपके चेहरे में बहुत अच्छा ग्लो आएगा और अगर आप इसको रेगुलेर्ली 15 दिन तक इस्तमाल करेंगे तो आपक इसके बाद आपने अड़ करना है इसके अंदर हनी एक बहुत अच्छा एक्सफोलियेशन भी हनी हमारी हनी डीपली आपकी स्किन को मुस्चराइज करने के साथ साथ ग्लोइंग एंड सॉफ्ट बनाने में मदद करता है उसके बाद आपने अलोविरा जल मैंने यूज किया पतांजली का सोंदरी है अलोविरा जल वन टीस्पून आप वन टीस्पून इसके अंदर मार्केट वाला अलोविरा जल एड़ करें मैं आपको बता दू अगर आप इसको तीन से चार दिन के लिए स्टोर करना चाहते हैं सो बहुत आसानी से आप इसको अपने फ्रेस के अं उसके बहुत अच्छी रिजर्ट देखे जाते हैं इसलिए मैं आपको रिकमेंट करूंगी कि आप इसको रात में यूज़ करें जब आपका सोने का टाइम हो उससे 10-15 मिंट पहले अपने चेहरे को पहले अच्छे से क्लीन कर लेना उसके बाद कॉटन की हल्प से इसको ले अगर आप इसको रेगुलिर बेसिस पर यूज़ करेंगे तो प्लीज आप इसको ट्राय करें प्लीज मुझे कॉमेंट में जरूर बताएं कि आज का हमारी वीजियो आप सब्सक्राइब